हेलो वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे संस्कृत surbhi ही MP board class8 षष्ठः पाठः सिक्स चैप्टर स्वामी विवेकानन्दः। चैप्टर का नाम क्या है? स्वामी विवेकानंद। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कर दीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कोई डाउट क्वेरी कुछ भी हो तो कमेंट करना ना भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए देखते हैं स्वामी विवेकानंद के बारे में आज कुछ जानेंगे हम। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय इत्यस्मिन् कार्ये संलग्नस्य स्वामी विवेकानन्दस्य बाल्यकालस्य नाम नरेन्द्रनाथः आसीत्। बहुजन अर्थात बहुत लोग, तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय मीन्स बहुत लोगों के हित के लिए, बहुत लोगों के सुख के लिए। इत्यस्मिन् कार्ये, इस कार्य में, संलग्न स्वामी विवेकानन्दस्य, इस कार्य में लगे हुए, संलग्न हुए स्वामी विवेकानंद का बाल्यकालस्य नाम, बचपन का नाम नरेंद्रनाथ आसीत्, नरेंद्रनाथ था। अर्थात बहुत लोगों के हित के लिए, बहुत लोगों के सुख के लिए इस कार्य में लगे हुए, मतलब जो कार्य क्या है, बहुत लोगों के हित के लिए, बहुत लोगों के सुख के लिए, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, इस कार्य में लगे हुए स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम नरेंद्रनाथ था। तस्य जन्म जनवरी मासस्य द्वादशे दिनांके 1863 ख्रीष्टाब्दे, अर्थात ट्वेल्थ जनवरी 1863 कोलकाता नगरे अभवत्। उनका जन्म जनवरी महीने की 12 तारीख को 1863 ईस्वी में कोलकाता नगर में हुआ। तस्य मातुः नाम भुवनेश्वरी देवी आसीत्। उनके माता का नाम भुवनेश्वरी देवी था। उनकी माता का नाम क्या था? भुव, भु, भुवनेश्वरी देवी, ठीक है। तस्य पिता विश्वनाथ दत्तः लब्ध प्रतिष्ठः अभिभाषकः आसीत्। उनके पिता विश्वनाथ दत्त ख्याति प्राप्त अर्थात प्रतिष्ठित वकील थे। अभिभाषक अर्थात वकील। नरेंद्रनाथः बाल्यकालादेव संस्कृतानुरागी कुशाग्रबुद्धिः मल्लविद्यादिषु क्रीडासु पारंगतः धार्मिकश्च आसीत्। नरेंद्रनाथ बाल्यकालादेव, नरेंद्रनाथ बचपन से ही संस्कृता अनुरागी मीन्स संस्कृत अनुरागी, संस्कृतस्य अनुरागी, उसको कहते हैं संस्कृतानुरागी। तो संस्कृत के प्रेमी, कुशाग्र बुद्धि अर्थात तीव्र बुद्धि वाले मीन्स बहुत इंटेलिजेंट, मल्ल विद्यादिषु मीन्स मल्ल विद्या आदि क्रीडासु पारंगतः धार्मिकश्च आसीत्, आदि खेलों में पारंगत और धार्मिक थे। मीन्स जो नरेंद्रनाथ दत्त थे मतलब स्वामी विवेकानंद थे, वो बचपन से ही संस्कृत के प्रेमी, तीव्र बुद्धि वाले, मल्ल विद्या आदि खेलों में पारंगत और धार्मिक थे। तस्मिन् काले रामकृष्ण परमहंसः अद्वितीयाध्यात्मिक ज्ञानपुंजस्य स्रोतः आसीत्। तस्मिन् काले उस समय, उस समय रामकृष्ण परमहंस, आपने नाम तो सुना ही होगा, कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए कि रामकृष्ण परमहंस कौन थे, ठीक है। अद्वितीय आध्यात्मिक ज्ञान पुंज के स्रोत थे, ठीक है। तस्य प्रभावेण प्रभावितः नरेंद्रनाथः तस्मादेव परिव्राजक दीक्षां प्राप्नोत्। उनके प्रभाव से, तस्मा, तस्य प्रभावेण, उनके प्रभाव से प्रभावितः, प्रभावित होकर या प्रभावित हुए नरेंद्रनाथ, कौन नरेंद्रनाथ? स्वामी विवेकानंद। तो नरेंद्रनाथ ने उनसे ही संन्यास की दीक्षा प्राप्त की।
परिव्राजक दीक्षा अर्थात संन्यास की दीक्षा। दीक्षानन्तरं सः स्वामी विवेकानन्दः इति नाम्ना प्रसिद्धो अभवत्। और दीक्षा के बाद वह स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। स्वामी विवेकानंद के नाम से कौन प्रसिद्ध हुए बताओ? नरेंद्रनाथ, क्योंकि पहले उनका नाम था नरेंद्रनाथ बचपन में, लेकिन जब उन्होंने दीक्षा प्राप्त की और फिर दीक्षा के बाद मतलब संन्यास की दीक्षा प्राप्त की, उसके बाद उनका नाम हुआ स्वामी विवेकानंद, उसी नाम से वो प्रसिद्ध हुए। ततः सः स्वकीय ज्ञान दीप्त्या सदुपदेशै जनाय आध्यात्म परायणम अकरोत्। उसके बाद, ततः उसके बाद उन्होंने अपनी ज्ञान की ज्योति द्वारा सद उपदेशों से लोगों को अध्यात्म की ओर अभिमुख किया। तस्यावधारणा आसीत् यत्, तस्यावधारणा अर्थात तस्य अवधारणा मीन्स उनकी अवधारणा निश्चय, आसीत् थी, यत् कि प्रेमना सत्येन पराक्रमेण च कार्याणि सिद्ध्यन्ति। उनकी क्या अवधारणा थी कि प्रेम, सत्य और पराक्रम से कार्य पूरे होते हैं। तत्कुरु पौरुषम, उसका प्रयत्न करो। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उस वीडियो को, कोई भी वीडियो आप देखते हैं पसंद आए तो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी बेनिफिट मिले उस वीडियो से। कोई डाउट क्वेरी कुछ भी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आगे देखिए, आत्म भाव अर्थात अनात्म भावस्य विकासः एव कर्म। आत्मभाव का विकास ही कर्म है। सॉरी, आत्मभावस्य विकास एव कर्म अर्थात आत्मभाव का विकास ही कर्म है। और अनात्म भावस्य विकासः एवा कर्म, और अनात्म भाव का विकास ही अकर्म है।
दौर्बल्येन किमपि न भवति, दुर्बलता से कुछ भी नहीं होता। अतः सबलो भव, इसलिए सबल बनो, बलवान बनो। जीवनस्यार्थः उन्नतिरस्ति, जीवन का अर्थ उन्नति है। जीवनस्य अर्थः मीन्स जीवन का अर्थ उन्नति ही अस्ति, उन्नति है। उन्नतेः तात्पर्यं हृदयस्य औदार्यम् अस्ति, और उन्नति का तात्पर्य हृदय का औदार्य है, अर्थात उदारता का गुण है, उदार बनो। परोपकारः एव जीवन गतिः, परोपकार ही जीवन की गति है, अर्थात दूसरों की सहायता करो। उसके बाद देखिए, स्वार्थ भावः एव मृत्युः, अर्थात स्वार्थ भाव ही मृत्यु है। प्रेम भावः एव जीवनम, और प्रेम भाव ही जीवन है। द्वेष भावः एव मृत्युः, द्वेष भाव ही मृत्यु है। द्वेष मतलब किसी से कलह रखना, कलेश करना, तो वो मृत्यु है। प्रेम भाव एव भक्ति ही ज्ञानम मुक्ति चास्ति, मीन्स प्रेम भाव ही भक्ति ज्ञान और मुक्ति है। प्रेम विना नेदम यदिदमुपासते, यदिदम उपासते, ठीक है, मतलब प्रेम के बिना वह नहीं है जिसकी उपासना करते हैं। क्लियर है? फिर सर्वथा, सर्वथा दरिद्र नारायणो सेवितव्यः, हमेशा दरिद्र नारायण की सेवा करनी चाहिए, मीन्स गरीबों की सेवा करनी चाहिए। यतो हि बुभुक्षितः दीनः उपेक्षितः दिव्यांगजनः दुर्बलः एव साक्षादीश्वरः। अर्थात यतो ही मीन्स क्योंकि, भूखा, दीन अर्थात गरीब, दीन, दी में द में बड़ी ई, छोटी ई हो तो दिन और बड़ी है तो दीन मतलब गरीब, उपेक्षित, विकलांग, दुर्बल व्यक्ति ही साक्षात ईश्वर है। अतः इसलिए एतेषाम उपासना एव ईश्वरस्य आराधना अस्ति।
इनकी उपासना, ऐसों की उपासना ही ईश्वर की आराधना है। क्लियर है आप लोगों को? आगे चलते हैं। चारित्र्य बलम धारयत, चरित्र की शक्ति को धारण करो। अनेनैव सर्वत्र विजयो भविष्यति, अर्थात इससे ही सब जगह विजय होगी, विजय को प्राप्त करोगे। दाता भव, दाता बनो मीन्स देने वाले, दान पुण्य करने वाले बनो। प्रतिग्रहणस्य कामनां मा कुरु, प्रतिग्रहण की कामना मत करो, मतलब दान के बदले में कुछ पाने की इच्छा मत करो। वसंत वल्लोक हितम चरत, बसंत के समान संसार का कल्याण करो। परोपकारः परम पवित्रम कार्यम अस्ति, परोपकार परम पवित्र कार्य है। परोपकारेण चित्तम शुद्धयति, परोपकार से मन शुद्ध होता है। अनेनैव ईश्वर प्राप्ति ही संभवा, इससे ही ईश्वर की प्राप्ति संभव है। I student I hope students आप लोगों को ये इतना तो क्लियर है। तो चलिए आगे चलते हैं। सः वेदांत प्रचाराय स्वकीयाखिलं जीवनं समर्पयामास। मीन्स उन्होंने वेदांत प्रचार के लिए अपना संपूर्ण जीवन समर्पित कर दिया। तेन हिंदू धर्मः संस्कृतिश्च प्रसारिते, उनके द्वारा हिंदू धर्म और संस्कृति का प्रसार किया गया। सः न केवलं परिव्राजकः अपितु परोपकारी दाता लोकसेवकः महान देशभक्तश्च आसीत्। वह न केवल सन्यासी अपितु बल्कि परोपकारी, दाता, लोकसेवक और महान देशभक्त थे। शिकागो नगरे विश्व धर्म सम्मेलने सः भारतस्य प्रतिनिधिः अभवत्। शिकागो नगर में विश्व धर्म सम्मेलन में वह भारत के प्रतिनिधि हुए, मतलब प्रतिनिधि थे।
देश विदेशेषु तस्य बहवः शिष्याः अभवन्। देश विदेशों में उनके बहुत शिष्य हुए या शिष्य आए। आंग्लदेशीय कुमारी नोबल या अनन्तरं भगिनी निवेदिता इति नाम्ना प्रसिद्धा तस्य प्रिया शिष्या अभवत्। आगे देखिए कि इंग्लैंड दे, देश, आंग्ल देश मतलब english कंट्री, इंग्लैंड देश की कुमारी नोबल जो कि बाद में भगिनी निवेदिता अर्थात बहन निवेदिता के नाम से प्रसिद्ध हुई, वह उनकी प्रिय शिष्य थी या प्रिय शिष्य हुई। सः यूनां कृते विशिष्ट प्रेरकः पथ प्रदर्शकश्च आसीत्। वह युवाओं के लिए विशेष प्रेरक और मार्ग प्रदर्शक थे, मीन्स रास्ता दिखाने वाले थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्रामे अपि तस्य ऊर्जस्वलानि भाषणानि स्वाधीनता सैनिकानां कृते प्रेरणास्पदानि। अर्थात भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भी उनके तेजस्वी भाषण स्वाधीनता के सैनिकों के लिए प्रेरणादायक थे। अब देखिए इंपॉर्टेंट लाइन है, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान्निबोधत। दोबारा सुनिए, आप इस लाइन को याद रखिए, इसका मीनिंग भी मैं बताऊंगी। उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान्निबोधत, अर्थात उठो, जागो और श्रेष्ठ को पाकर। इत्युपनिषदः ध्येयवाक्यं सः जीवने अधारयत। मतलब उठो, जागो और श्रेष्ठ को पाकर ज्ञान प्राप्त करो। क्या लाइन है? उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान्निबोधत, मतलब उठो, जागो और श्रेष्ठ अर्थात मनुष्य को पाकर उनसे ज्ञान प्राप्त करो। इस उपनिषद के ध्येय वाक्य को उन्होंने जीवन में धारण किया। स्टूडेंट्स जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे देखिए लास्ट पैराग्राफ है।
अहर्निशं ब्रह्म कर्म साधनां साध्यमानः एव जुलाई मासस्य चतुर्थे दिनांके 1902 ख्रीष्टाब्दे अर्थात फोर्थ जुलाई 1902 सः ब्रह्मलीनो जातः। मीन्स दिन रात, अहर्निशम दिन रात ब्रह्म कर्म साधना को करते हुए जुलाई महीने की चार तारीख 1902 ईस्वी अर्थात फोर्थ जुलाई 1902 में वह ब्रह्म में लीन हो गए। मीन्स उनको, उनकी मृत्यु हो गई। सः न केवलं भारते अपितु विदेशेष्वपि प्रसिद्धः। मीन्स वह न केवल भारत में बल्कि विदेशों में भी प्रसिद्ध हुए या प्रसिद्ध थे। तेन भारतस्य प्राचीन गौरवं विदेशेषु स्थापितम्। उनके द्वारा भारत का प्राचीन गौरव विदेशों में स्थापित किया गया। रविंद्रनाथ टैगोरः कथयति कि रविंद्रनाथ टैगोर कहते हैं यत् कि यदि कोऽपि भारतीय संस्कृतिं ज्ञातुम् इच्छति तर्हि प्रथमः तेन स्वामी विवेकानंद विषये पठितव्यम्। मीन्स अगर रविंद्रनाथ टैगोर क्या कहते हैं कि यदि कोई भी, अगर कोई भी भारतीय संस्कृति को जानना चाहता है तो पहले उसे स्वामी विवेकानंद के विषय में पढ़ना चाहिए। ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को चैप्टर क्लियर है, translation बिल्कुल क्लियर है। कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.